हेलो फ्रेंड्स यह अपने पास एक एक्सवेशन प्लान है यह एक बेर हाउस का प्लान है और मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक गड़े का जो एक्सवेशन का जो कोश्ट है वह कितना आता है किर्प्या वीडियो को अन तक देखें दोस्तों फिर चूने से एक गड़े का जो प्लान है वह है मार्क करेंगे मैं आपको ड्रॉइंग में इसका डाइमेंशन दिखाना चाहता हूं यहां पर जो गड़े का साइज दिये गया है वह 1850 mm और 1700 mm है मैं स्कूल लाइब दिखाता हूं अपको यहां देखी दोस्तों आउटर से आउटर ए 1850 mm लिया इसकी लेंथ ली गई है और यह बित्वी 1700 mm आउटर से आउटर ले ली गई है और इस तरह से उपन एक चूने की साहता से इसका प्लान ड्रो कर सकते हैं एक गड़े का यह मसीन की साहता से एक गड़ा खोदा गया है इसकी जो डैप्त है वह 6 फिट ली गई है एकोर्डिंग टू ड्रोइंग और इन सब को सब गड़ों को जेसीवी की साहता से खोदा गया है और मैं जेसीवी के द्वारा जो कोश्ट है वही आपको बताऊंगा इस तरह से सभी गड़ों को चूने की साहता से मार कर लेंगे और यह इसकी जो सेंटर लाइन होती है वह है और एकोर्डिंग टू ड्रोइंग इनका जो कॉलम का साइज है वो दिया रहेगा अब दोस्तों ज़रा ध्यान से समझना कि कैसे कोश्ट निकालते हैं यह गड़े की यहां पर मैंने जो अपना गड़ा है उसको बनाए हुआ हुआ है प्लान किया गया है अटारा सौ पचास एमेम सत्तरा सौ एमेम एंड इसकी जो डैप्त है वह है शिक्स फिट अभी मैं आ यह लेंद है अटारा सौ पचास एमेम को 25 से डिवाइड कर दो तो आयाएगा अपना सेवन्टी फोर इंचेस तब सेवन्टी फोर इंचेस में ट्वैल का डिवाइड करेंगे तो आयाएगा 6.2 फिट यह तो सभी जानते ही है कि एक फिट में 12 इंच होते हैं देन दा बोल्यम ओफ अप एट एक गड्डे का बोल्यम निकालेंगे तो 5.8 इंटू 6.2 इंटू 6 तो जब अपना एक गड्डे का टोटल वोल्यम आएगा वह आएगा 215.76 क्यूबिक फिट एक गड्डे में से यानि की 215.76 फिट मिट्टी का एक्सिवेशन होगा और इसक कोस्ट निकालेंगे जैसे की एकसिवेशन कॉश्ट ओ वनकी फिट जो जैसी वी का एक क्यूबिक फिट तब हैं वह आता है तूऊ पाइंट फाइव रुपे यानिकि 1 0.5 रुपय एकसिवेशन कॉश्ट ओ बवनकीविक फिट तो टोटल कौस्ट खूफ 1 कुविक फिट त तोटल की विए फिट में अपन 2.5 रुपे का जब इंटू करेंगे तो 549.4 कुछ आएगा इस तरह से एक गड़े का टोटल कॉस्ट ऑफ एक्षिएशन अपन आसानी से निकाल सकते हैं और दोस्तों यहां इस एक्षिएशन प्लाम में टोटल 37 कॉलम दिए हुए हैं तो 37 ही गड़े खोदने पड़ेंगे तो इनका जो टोटल कॉस्ट होगा वो होगा टोटल कॉस्ट नंबर अप कॉलम 37 इंटू 539.4 यानि कि 37 में 549 का जब गुणा करेंगे तो आएगा 19,957.8 रुपए इस तरह से इन सब गड़ों का जो टोटल कॉस्ट आएगा वो है आएगा 19,957 रुपए दोस्तों यह जो कॉस्ट था वह है जेसी वी से अगर एक्षिएशन करवाएंगे उसी का था अगर मैनुली अगर हातों से एक्षिएशन करवाएंगे तो उसका कॉस पंद्रा से बीस रुपए होता है एकॉर्डिंग टू सोयल थैंक यू वाचिंग फूर वीडियो एंड सब्सक्राइब माय चैनल